हाई गाईज असलाम उलेकुम विल्कम टू मैं यूट्यूब चैनल कैसे हो आप लोग अलहमदलिल्ला मैं बहुत अच्छी हूँ और उमीद करती हूँ कि आप सब लोग भी बहुत अच्छे हूँगे और आज मैं बना रही हूँ पालक चिकन तो मैं इसमें सोया पालक मिलाऊंगी और चिकन के साथ बनाऊंगी बहुत ज़्यदा टेस्टी बनता है और बहुत हेल्दी भी होता है तो चलिए किचन में चलते हैं और बनाते हैं तो मैंने एक किलो चिकन लिया था, काफी अच्छी तरह से वाश कर लिया है, और बस अभी बनाना शुरू करते हैं। तो यहां पर हमारा बर्दन गर्ण हो गया है, और मैंने इसमें तेल डालिया है, तो सबसे पहले मैं चिकन को फ्राइब करूँगी। क्योंकि जो थोड़ा सा इसमें कच्छा कच्छा इसमें लाता है वो चला जाएगा तो मैंने बस इसमें चिकन डाल दिया है और इसको फ्राई करूंगी तो इसमें मैंने थोड़ा सा जीरा डाल दिया है थोड़ा सा हल्दी पाउडर है और थोड़ा सा बिल्कुल नमक डाल कर इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे तो यहां पर मैं नमक और हल्दी डाल कर इसको मैं फ्राई कर लेंगे तो मैंने चिकन को फ्राइ करके निकाल दिया है और अब इसी देल में मैं प्यास डाल दूंगी तो प्यास को मैंने बारिक चौप किया है तो बड़े-बड़े प्यास थे मैंने इसको टॉप करिया था तो बस अभी अच्छे से इसको फ्राइ करेंगे और बस इसमें के मसाला डालेंगे तो प्यास हमारी लाल होना शुरू हो गई है तो मैं इसमें एक बड़ा चमच लस्नदरक का पेस डाल रही हूँ और उसको डाल के थोड़ा सा भून लूँगी और फिर सुखे मसाले डालूँगी अब इसमें यह सूकर मसाले डाल रही हूं लाल प्रिच का पाउडर है नमक वंडर और मैरान मसाला और साथ में इसमें टमाटर, हरी धनिया और पुदीने का पेस्ट भी बनाया है वो भी डाल देंगे और दो से तीन इसमें हरी मिर्च भी है तो इन सब को डाल कर और थोड़ा सा पानी डाल कर इन सारे मसालों को अच्छे से भून लेना है इस मसाले में मैंने दो हरी मिर्च पीस का डाला था और मसाला हमारा अच्छी तरह से भून रहा है तो अभी इसमें दो हरी मिर्च मैंने ऐसी अख्षी डाल दिया है और दो तेश पत्ता भी डाल दिया है बस अब सारे मसालों को बहुत ही अच्छी तरह से भूनना है तो मसाला काफी अच्छी तरह से भून चुका है और अभी मैं इसमें पालक डालूंगी तो मैंने दो बड़ी-बड़ी सा इसका पालक लिया है दो जूड़ी पालक लिया है उसको काट लिया है अच्छी तरह से धो लिया है और इसमें थोड़ा सा सोया भी मिलाया है एक जूड़ी तो बस अभी इन सब को इसमें डाल दूँगी और पांच मिनिट के लिए इसको पकाऊंगी थोड़ा सा ये सॉफ्ट हो जाएगा फिर उसके बाद मैं इसमें चिकन डालूँगी तो पालक काफी सॉफ्ट हो गया है और नीचे चला गया है तो बस अभी इसको चला कर अच्छे से और फ्राई किया हुआ चिकन डाल दूँगी मैंने पहले से ही चिकन को हल्दी और नमक डाल कर फ्राई कर लिया था तो बस अभी साथ में ही पालक के साथ इसको भी डाल रही हूँ ताकि दोनों साथ में पक जाएगा और फ्राई करने से अल्मोस यह आधा तो गल ही जाता है और बस अभी पालक भी बहुत ही जल्दी पक जाता है फटाफट तो बस अभी इसमें इसको बन करके रखते हैं और पकने देते हैं और यहां पर नमक मिर्च वगरा भी टेस्ट कर लेंगे मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए माशाला माशाला हमारा चिकन और पालक बिलकुल बन कर वेडी हो चुका है और काफी अच्छा सा भून भी गया है और तेल भी साइड में आ गए हैं और आप देख सकते हैं इसमें ग्रेवी काफी अच्छा है मसाला और पालक का ग्रेवी बहुत ही अच्छा बना है और बस हमक मुझे पानी नहीं डालना है मुझको ऐसे ही रखना है तो बस बहुत ही बढ़िया सा मारा यह चिकन और पालक बनकर रेडियो हो चुका है और अभी मैं फ्लेम को आफ करूंगी और इसको ढखकर रखती हूं और फाइनल लुक आपको दिखाती हूं माशालला हमारा पालक चिकन और सोया बनकर रेडियो हो चुका है और मैंने खाना सफ कर दिया है आप इसको रोटी चावल पराठे किसी के साथ भी खा सकते हैं बहुत ज़्यादा यमी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है अपको मेरी रेसिपी जरूर पसंद आए और पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए बहुत सारे अच्छे चे कमेंट कीजिए अपनी दुआ में हमेशा याद रखिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक बाये अल्डा हापीज पन्सुटाय के लाद पसंद आए और पसंद आए पसंद आए जरूर के लाद हैं जरूर लाद पसंद आए पसंद आए तो लाद